प्रदान मंतरी नरिंद्र मोदी की तीसरी सरकार ने अपने पहले सौ दिनों में शेयर बाजार में शानदार प्रदशन किया है सेंसेक्स और निफ्टी ने इस दोरान 7 फीसदी से ज़्यादा की व्रिद्धिदर्श की है जिसमें निवेशकों को 38 लाग करोड रुपे से अधिक का फायदा हुआ है यह प्रदशन बताता है कि शेयर बाजार ने मोदी 3.0 सरकार को पूरी तरह से स्विकार किया है और निवेशकों के लिए लापतायक्स सावित हुआ है मोदी 3.0 सरकार के गठन के बाद बाजार ने शुरुवाती दिनों में ही उछाल देखा था 3 जून को चुनावी नतीसों से पहले शेयर बाजार में 3 पीसदी से अधिक तीजी आई और कई प्रमुक कमपनियों के शेयरों ने 52 हपतों के उच्चतम अस्तर को छूलिया हाला कि 4 जून को बेजेपी बहुमत से दूर रह गई जिससे शेयर बाजार में स्थिर्था आई और सेंसेक्स और निफ्टी में 9 पीसदी की गिरावट दर्च की गई बिजेपी ने सही होगी दलों के साथ मिलकर सरकार बनाई और नरिंद्र मोधी ने 9 जून को तीसरी बार प्रिधारमंती पत की शपत ली इसके बाद से बाजार में स्थिर्था और आई निवेशकों को अच्छे रिटर्न मिलने लगे सरकार के 100 दिनों में सेंसेक्स ने 7.10 पीसदी की बढ़ोती की जिसे निवेशकों की संपत्ती में बड़ी प्रिती हुई सेंसेक्स 10 जून को 76,04,090,08 अंकों पर बंध हुआ था जबकि 10 सितंबर को या 81,921,29 अंकों तक पहुँच गया सेंसेक्स में 5,04,031,31 अंकों की बढ़ोती देखी गई निफ्टी ने भी इसी तरह की बढ़ा दर्श की जिसे निवेशकों को अच्छी मुनाफा हुई